सब्सक्राइब करें मेरे चैनल ट्राइंग स्टेडी को और बेल के आइकट को दबा दें साथ ही आल उपर क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले में सब्सक्राइब करेंगे तो इसके लिए हमें चाहिए लेंथ प्रेट और हाइट मैं आपको बता देता हूं इसकी लेंथ है पचासी सेंटिमेटर बेर्ट है 47 हाइट है 164 और लेंथ जोड़ के आरह 132 और ब्रेट और हाइट जोड़ के आरह 211 तो हमारे जो स्केल बनेंगी व ग्राइब हम आज इस कंटेंगे एक 132 और इसमें जो वहारा फुट आएगा वाएगा एक पौइंट दस सेंटिमेटर का यह अब देख सकते हैं और हमने इस ने तो यह यह देख सब्सक्राइएा गा। सो दो-स-ट,स अमने सेवह करद हैं जो हमारीले सीट है कि यह लोग भ्रभी है नियुन कढ़ करने होते हैं अब देख सकते हैं तो मैं यहान से न कॉन ले लिया है इस पर sudah प्रीकार को्त करना है जै हमारा इसो nella स्की चुछांगा है यहाँ हो तो कि कर दो और हम देख सकते हैं यहां से यह दिए की यह दो ओती सिर्ट है ठील बराबर आपके भाग हुए हैं सबसे पहले हम एक भाग यहां पे चाट देंगे ऑस तरह से अब और आप गाटने के बाद Max ने काटती है इसकी लैंत और लैंड है फचय शेंटींट्र है यहां से यहां एक भाग याप के अभी length हमने हुमने एक भाग इसमें और यहां से बंदे काटना है है T rail यहां से हम काटेंगे एक भाग कि आप देख सकते हैं यह आग एसकार दूसरा भाग हमने यहां से काटनी है इसकी ब्रेथ और जो है मेरे पास है 47 सेंटिम्टर तो अब देख सकते हैं यहां से यह देखिए यह आपका है 45 45 और यहां पर वह से यह दाइज सेंटिम्टर है फिर मैं यहां से अलग से समय निशान लगा जिता हूं यह आपका 45 है यहां पर है 45 यह और यह आपका दो आगया शुल्प आप देख सकते हैं यहां प्यारा एक वहां हमारा अपने आप वापिस बचिया है तो हमने क्या करना है इसी तरह से हमने यहाँ पर विस्में निशान लगाना है और इन निशानों को पर ऊपर मिला देना है इस तरह से हमने जो यहाँ से हो इधर को गोहादेना है और अब हम से काटेंगे इसमें हाइट और ब्रैठ जो हमारा जोड के आ रहा है 2211 हमने यहां से 200 1,1 cm काटना है ना देखी यह आपका गया 200 अब हमने इसमें 11 कैसे काटना है दोसों के बाद कि देखिए यह आपका 10 और 11 इस तरह से हमने यह आगया है 211 अब बच्चीवी शीट के हमने ब्राबर पांच भाग करने हैं तो आप देख सकते हैं यहां पर में यहां पर नियून कौन ले रहा हूं अजय को अश्क्रेश अब हमने इसमें बराबर पांच निशान लगाने इस रेखा फे यहां से बराबर पांच निशान में लगा देंगे एक दो तीर चार पांच इस तरह से हमें पास निशान इसमें लगा दिये हैं अब हमने इसमें नाम लिख सकते हैं एक दो तीर चार पांच जो पांच वा लास्ट है उसको मिहा लास्ट के साथ है मिला देंगे इस तरह से हम इसको या मिला देंगे इसी के समानां तर हम रेका किचेंगे चार से इस तरह से अब हम किचेंगे रेका टीम से दो से आ गई है और ये लास्ट है एक इस तरह से हमने जो आपके पाप बच गए थी शीट इसके हमने बराबर पांच भाग कर लिए हैं हम इसको देख भी सकते हैं कि हमारे भाग ठीक आये हैं तो हम यहां से दी पकार खोल के इसको देखें हैं एक दो चार पांट जहें बिल्कुल ब्राबर भाग हमने क्या करना है लिए गई है जितनी आपके दो फॉर हुआ है यह आप देखिए और यहां से हमने यह से हमने दो आप चोड़ देना है पहले ही इस तरह से और हम कातेंगे इसमें हाइट है हमारी है एक सो चो शाइन सेंटिमेटर तो हम ने इन यहां से एक सो चॉंसर सेंटिमेटर लेना है तो यह आपका गया पचास यह आपका जाता है साथ कियां अब हमें चार इसमें और लेना है आगे यह का गैजा तो यह का आगया दो बहुँ का गई हाइट हम नहिए से एक और लेना है एक बहु जितना हमारा है टनी परकार खोलें जब यह आप देख सकते हैं एक बाग जितनी मैंने परकार खोल लिए है यहां से और हम यहां से एक भाग जो हो यह हमने काड़ दिया है यह आपका गया एक भाग अब हम काटेंगे यहां से इसकी ब्रैट और इसकी ब्रैट है 47 यह आप देखिए यह आपका 40 45 47 देखिए यह पूरी पूरी आ गई है और दो भाग मेरे वापस यहां पर हमारे बज़ गे हैं अब किसी तरह से हम यहां पर भी इसमें निशान लगा देंगे और इन निशाना को हम फिर आपस में मिला इस तरह से जितने भी हमारे निशान में हमारी स्क्ल्राइन हें झाह दो जो हमारी अफाल्टू लाइन है इन लाइनों को मिल्थ डिंगे औरहिए हैं एलिवेशन साइट और यहां पर हम लिखेंगे प्लान और यहां लिखेंगे प्रोजेक्शन और यहां इसी हम हाइट लिख देंगे यहां हम इसकी ब्रैट लिख देंगे और यहां हम इसकी लेंथ लिख देंगे यह मैं पूरा कारे करता हूं उसके बाद मैं आपको दिखाता हूं यह हमा ये ब्रेर्ट ये इसकी है लैंथ यजे आफ देख सकते हैं जो ह्यी का modeled हुआ है इसी तरह से आपने ही सारा काले सपाय आइस से करना है जैसे यह आपकी देखा है एक्स और वाय लाइन है इस ते से एकस वाइड बन गई है और इसके उपर हमने जो है उसकेल पूरी सॉल्व करके बनानी है तो इसी वीडियो में अगर मैं यह कारे कर लेता हूं तो यह बहुत लंबी हो जाएगी और हम अगले वीडियो में इसमें स्केल जो है बना के आपको दिखा देता हूं यहां कई बर्ग नहीं बना है तो आपकी जो स्केल है वो गलत हम बर्ग बनना जरूरी है तो इस बर्ग को हम आधा ही यहां पर रख लेते हैं इस तरह से क्योंकि हमें आदे ही बर्क की जो हो ज़र्वत होती है इस तरह से जब हम यहां पर फुटा बना सकते हैं यहां यहां भी फुटा बना सकते हैं इस तरह से ही आपकी कागजवांट जो स्केल नंबर आपकी है 18 इसकी कागजवांट हमारी पूरी हो गई है इस तरह आपने भी सफाई के सहसाथ और अच्छे से कागजवांट करनी है अगली वीडियो में मैं आपको पूरी स्केल जो है वो सॉल्व करके बता दो कूँ कूँ